हरियाणा में कांग्रेस की हार पर दिल्ली से लेकर महाराष्ट्र तक एक खलबली मची हुई है। सहयोगी ही अब कांग्रेस को यहां पर घेरते हुए दिख रहे हैं। सबसे तीखा हमला महाराष्ट्र से हो रहा है। Shivsena उद्धव गुट ने तो कांग्रेस को हरियाणा की हार से महाराष्ट्र में सीख लेने का एक तरह से यहां पर सलाह भी दे डाली है। Shivsena उद्धव गुट के प्रवक्ता संजय राउत ने कहा है कि कांग्रेस जीती बाजी हारी तो बीजेपी ने हारी हुई बाजी अपने पक्ष में की। संजय राउत ने कहा कि महाराष्ट्र में कांग्रेस अगर अकेले चुनाव लड़ना चाहती है तो वो अपनी भूमिका स्पष्ट करे। राउत ने यह भी कहा कि महाविकास आघाड़ी के तीनों दलों को मिलकर अब मुख्यमंत्री पद का चेहरा घोषित करना चाहिए।
हरियाणा में इंडिया गठबंधन नहीं बन पाया क्योंकि वहाँ कांग्रेस को लगता था कि बस हम अपने ताकत पर, अपने बलबूते पर जीतेंगे तो सत्ता में और कोई भागीदार नहीं चाहिए। तो हमारे जो मित्र है हुड्डा जी या कांग्रेस के नेता है, उनको लगा कि हम ही जीतेंगे। अगर समाजवादी पार्टी है अखिलेश जी की, आप है केजरीवाल साहब के नेतृत्व में, हमारे जैसे छोटे छोटे दल है, हमारे खाते में एक दो सीटें आ जाती तो ज़रूर ये जो चित्र है, ये निर्णय है जो जनता ने दिया, उसमें ज़रूर बदलाव होता। मैं ये मानता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी ने जो चुनाव लड़ा है वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से लड़ा है। हारी हुई बाजी बीजेपी ने जीत ली, ये मान्य करना पड़ेगा।
हरियाणा और महाराष्ट्र ये दोनों राज्यों की राजकीय भूमिका अलग है। महाराष्ट्र में शाहू फुले अम्बेडकर विचारधारा है और महाराष्ट्र लोकसभा में भी जिस तरह से प्रदर्शन यहाँ पर हमारा हुआ था, उससे अच्छा बेहतर प्रदर्शन हमारा महाविकास आघाड़ी का महाराष्ट्र में होगा।
संजय राउत और Shivsena ने कांग्रेस को जिम्मेदार ठहराने की कोशिश की है कहीं ना कहीं, और ये कहा कांग्रेस की वजह से हार हुई है और कांग्रेस को अब अपनी हैसियत समझ लेनी चाहिए।
वो देखो, मैं वो कौन से आधार पे उनने लिखा है क्या है, महाराष्ट्र में ऐसा कुछ नहीं है। अब वो कौन से आधार पे लिखने का करके लिखा है हमें क्या पता, लेकिन आज बिल्कुल चर्चा होगी और बिल्कुल चर्चा करेंगे, क्योंकि सार्वजनिक रूप में इस तरह से अलायंस को ये एलिगेशन नहीं लगा सकते।
आज की मीटिंग में चर्चा होगी सर?
तो इंडिया गठबंधन के जो सहयोगी हैं कांग्रेस के, उनके तेवर दिखने अब शुरू हो चुके हैं। महाविकास आघाड़ी में बढ़ी हुई तकरार पर और ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी सुनील सिंह।
हरियाणा विधानसभा चुनाव में बीजेपी की अप्रत्याशित जीत और कांग्रेस की हार का सीधा असर यहाँ महाराष्ट्र में दिखाई पड़ रहा है, जहाँ पर कि विधानसभा चुनाव होने वाला है। और ये कल के बीजेपी के कार्यकर्ताओं के उत्साह को देखकर साफ है कि उनकी मायूसी हटी है और मनोबल बढ़ा है, यानी कि कार्यकर्ता बीजेपी को बूस्ट मिला है हरियाणा की जीत का। वहीं कांग्रेस और महाविकास आघाड़ी में मायूसी देखने को मिल रही है। और इतना ही नहीं तो महाविकास आघाड़ी के दो घटक दल कांग्रेस और Shivsena UBT में कहीं न कहीं तकरार भी शुरू हो चुकी है। खास करके Shivsena UBT के मुख्य पत्र सामना में हरियाणा की हार के लिए कांग्रेस को जिम्मेदार ठहराया गया है, कांग्रेस को कहीं ना कहीं निशाने पर लेने की कोशिश की गई है। तो इसको लेकर कांग्रेस के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं नाना पटोले, उन्होंने आपत्ति जताई है और उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि आघाड़ी के संबंध में, गठबंधन के संबंध में इस तरह का सार्वजनिक बयान नहीं देना चाहिए। और अभी महाविकास आघाड़ी की बैठक हो रही है और वो संजय राउत जो कि कार्यकारी संपादक हैं और जिन्होंने बयान भी दिया है, उनसे वो बात करेंगे, पूछेंगे कि किस आधार पर उन्होंने बातें कही हैं। यानी साफ तौर पर कहीं ना कहीं महाविकास आघाड़ी के दो घटक दलों में तकरार दिख रही है। हालांकि तीसरी घटक दल जो है एनसीपी शरद पवार पार्टी के जितेंद्र आव्हाड ने उस पर पर्दा डालने की कोशिश की। उनका कहना है कि ये जो कैंप बात हो रही है कैमरे के लिए है, अंदर सभी एक साथ में हैं, गले मिलकर बात कर रहे हैं। और इस पूरे गठबंधन के हेडमास्टर हैं शरद पवार, जो कि सभी को साथ में रखकर प्यार से या जैसे भी हो सभी को साथ में रखकर एक साथ विधानसभा चुनाव में जाएंगे, ये तय है, इसलिए आप लोग चिंता मत कीजिए। वहीं दूसरी तरफ बीजेपी को बहुत बड़ा बूस्ट मिला है और ये माना जा रहा है कि इसका फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि जिस तरह से लाडली बहन योजना लाई गई थी, लेकिन उसके बाद बदलापुर कांड हो गया, उसके बाद छत्रपति शिवाजी महाराज के जी के पुतला खंडित हो गया, तो एक मायूसी सी छा गई थी और लगा था कि जीत पाएंगे या नहीं जीत पाएंगे। लेकिन हरियाणा विधानसभा चुनाव ने एक तरह से मनोबल बढ़ाने का काम किया है महाराष्ट्र बीजेपी के लिए और उसके घटक दलों पार्टी के लिए भी, पूरे महायुति के लिए। इसीलिए अब बीजेपी नारा लगा रही है कि हरियाणा तो झांकी है, महाराष्ट्र बाकी है। मुंबई से कैमरामैन हेमंत मोहिते के साथ सुनील सिंह, NDTV India के लिए।